हेलो एवरीवन, आइए आज हम लोग पढ़ते हैं CLASS-6 का CHAPTER-5, सब्जेक्ट है आपका इंग्लिश। तो ये जो सिक्स क्लास का CHAPTER-5 है, ये एक स्टोरी है, एक बहुत बढ़िया स्टोरी है। और इस चैप्टर में जो भी हार्ड वर्ड है वो हाँ मैंने यहाँ लिख दिया, आप उसको नोट डाउन कर लें, याद कर लें, फिर आप चैप्टर पढ़ें। तो आइए अब शुरू करते हैं चैप्टर आपका। अ लेटर टू गॉड, ईश्वर को पत्र। The house, the only one in the entire valley, sat on the crest of a low hill. घर, वह घर जो पूरे घाटी में एक है और छोटी पहाड़ी के एकदम ऊंचाई पे, क्रेस्ट पे है। फ्रॉम दिस हाइट, और इस ऊंचाई से, one could see the river and next to the corral the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. और जहाँ से नदियाँ और घाटी की जो भी बाग बगीचा है वो सब कुछ जहाँ पे पके फल लगे हुए हैं और फूल जो कि डॉट के माफिक लगती है, बिंदु के माफिक, जो कि हमेशा ये दर्शाते हैं कि फसल अच्छी हुई है। The only thing the earth needed was a rainfall और एटलीस्ट और एटलीस्ट शोवर। जो अभी जो धरती को चाहिए वो क्या, बस एक बारिश या फिर बूंदा बूंदी। Throughout the morning Lencho, who knew his fields intimately, had done nothing else but scan the sky towards the north east. और सुबह से लेंचो जो कि जानता था अपने खेतों को अच्छी तरीके से, कुछ नहीं किया था, बस नॉर्थ ईस्ट की तरफ यानी उत्तर पूर्व में बार बार आकाश को खंगाले जा रहा था। Now read what happened in the story. अब आइए पढ़ते हैं कि स्टोरी में, कहानी में क्या हुआ। Now we are really going to get some water, woman. The woman who was preparing supper replied, yes, good God willing. तब लंचो कहता है कि अब हम लोग लगता है सचमुच में कुछ पानी मिलेगा। उस औरत से कहता है जो खाना बना रही है रात का, वो बोलती है हाँ भगवान चाहे तो। The oldest boys were walking in the field. जो बड़े लड़के थे वो खेतों में काम कर रहे थे। While the smaller ones were playing near the house. जबकि छोटे वाले घर के पास खेल रहे थे। Until the woman called them all, come for dinner. जब उन्होंने, जब उस औरत ने सबको आवाज़ लगाई कि आओ खाना तैयार है। It was during the meal that just at just as Lencho had predicted. It was during the meal, हाँ भोजन के समय में, दोपहर के समय में, जैसा कि लेंचो ने अनुमान लगाया था। Big drops of rain began to fall. अब बड़े बड़े पानी के बूंद गिरने लगे। In the north east huge mountains of cloud could be seen approaching. और नॉर्थ ईस्ट में इधर की तरफ आता हुआ बादलों का पहाड़ दिखाई पड़ रहा था। The air was fresh and sweet. हवा ताज़ी और मीठी थी। The man went out to look for something in the corral for no other reason than to allow himself the pleasure of feeling the rain on his body. अब लेंचो पानी की बूंदों का मजा लेने के लिए शरीर पे बगीचे की तरफ गया। And when he returned he exclaimed, there are they aren't raindrops falling from the sky, they are now coins. और जब वो वापस आया तो बोला कि ये पानी नहीं है, ये बूंदे नहीं है, ये तो सिक्के हैं। The big drops are ten pesos and the little ones are fives. और बड़े वाले टेन हैं, दस के हैं और छोटे वाले पाँच के। With a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flowers wrapped in a curtain of rain. और इस तरह से पूरी तरह से संतुष्ट भाव से वो पके हुए और पके हुए फल और फूलों की ओर देखा। Wrapped in a curtain of rain, और बारिश से भीगते हुए उसकी तरफ देख रहा था। But suddenly strong wind began to blow. लेकिन अचानक से एक काफ़ी मजबूत, काफ़ी तेज से हवा बहने लगी। This truly resembled new silver coins. और ये उसने चांदी के सिक्के बना दिए पानी के ओसों को। मतलब वहाँ क्या हो गया, पानी को उसने बर्फ बना दिया। The boys exposing themselves to rain ran out to collect the frozen pearls. जो बच्चे पानी में भीग रहे थे वो आए और बर्फ ढूँढने लगे, बर्फ खेलने लगे, बर्फ लेने लगे। It's really getting bad now. अब ये बहुत बुरा हो रहा है। Exclaimed the man mortified. ये तो काफ़ी बुरा हो रहा है। I hope it passes quickly. भगवान चाहे ये जल्दी से बीत जाए। It did not pass quickly. लेकिन यह जल्दी नहीं गया। For an hour it the hail rained on the house. एक घंटे तक लगातार बर्फबारी होती रही। The garden and the hillside, the cornfield and the whole valley. The field was white as if it covered with salt. जो बगीचा था, जो घर था, जो घाटी थी, पूरी तरह से बर्फ़ से लद गया। ऐसा लग रहा था जैसे पूरी तरह से बर्फ़ नहीं, नमक का चादर बैठा हुआ है। The corn was totally destroyed. फसल पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी। एक भी पेड़ की पत्ती नहीं दिख रही थी, पूरी तरह से उजला ही उजला दिख रहा था। The flowers were gone from the plants. और पौधे से फूल गायब थे। Lencho soul was filled with sadness. अब लेंचो की आत्मा दुख से भर गई थी। When the storm had passed, जब तूफान चला गया, he stood in the middle of the field. वो बीच खेतों खेत के बीचों बीच में खड़ा हो गया। And said to his sons, और अपने बेटों से कहा, a plague of locusts have would have left more than this. एक प्लेग प्लेग से लोग इतने क्षति नहीं होती जितना एक इस हेल स्टॉर्म से हुआ है, यानी बर्फबारी आंधी से हुआ है। The hail has left nothing और इस बर्फबारी तूफान ने कुछ भी नहीं छोड़ा। This year we will have no corn or beans और इस साल हम लोगों के पास कोई भी अनाज नहीं होगा, कोई भी खाने के लिए कुछ नहीं। The night was a sorrowful one रात काफ़ी भयानक थी, दुखद थी। All our work for nothing हमारा काम बर्बाद हो गया। There are no one who can help us यहाँ कोई नहीं है जो हमारी मदद कर सकता। But in the ears of all who lived in that solitary house in the middle of the valley लेकिन इस इस बीच में जहाँ पे कि एक ये अकेला घर था there was a single hope एक केवल एक आशा थी हेल्प फ्रॉम गॉड ईश्वर से मदद। Don't be so upset even though this seems like a total loss remember no one dies of hunger सोचो मत, ज़्यादा दुख मत हो, दुखी मत हो। भले ही एक बहुत बड़ा नुकसान लग रहा है ये, लेकिन याद रखना कोई भी भूख से नहीं मरता है। That's what they say no one dies of hunger सभी लोग यही कहते हैं कि कोई भी भूख से नहीं मरता। All through the night Lencho thought only of his one hope the help of God पूरी रात वह ईश्वर के मदद के बारे में सोचता रहा। Whose eyes as he had been instructed उसकी आंखें जैसा लग रहा था उसे आदेश मिला है। See everything even what is deep in one's conscience ईश्वर की आंखें सब कुछ देख लेती है, दिखा देती है, भले ही वह किसके अंदर कितना भी बात छुपा हुआ क्यों ना हो। Lencho was an axe of man Lencho एक तरह से सीधा साधा आदमी था working like an animal in the field जो कि मेहनत से खेत में काम करता था but still he knew how to write लेकिन अभी भी उसे लिखना आता था। द फॉलोइंग संडे और उस रविवार को एट डे ब्रेक दिन दिन के छुट्टी के वक्त आफ्टर हैविंग कन्विंस्ड काफ़ी सोच विचार करके himself there is a protecting spirit he began to write the letter which be which he himself would carry to town place in the mail. It was nothing less than a letter to God. God, he wrote. उसने सोच विचार करके एक ईश्वर को पत्र लिखने का सोचा और हाँ ईश्वर को पत्र if you don't help me my family and I will go hungry this year उसने लिखा कि हे ईश्वर, यदि इस बार तुम मदद नहीं करोगे तो मेरा फैमिली और मैं भूख से मर जाएंगे। I need a hundred pesos in order to sow the field and to live until the crop comes because the hailstorm. उसने लिखा कि मुझे हंड्रेड पेसस चाहिए, वरना मैं और मेरी फैमिली इस बार भूखे मर जाएंगे, खाने के लिए कुछ भी नहीं है। और इस तरह से मुझे हंड्रेड पेसोस चाहिए ताकि मैं फसल बो सकूं और जिससे फसल हो सके। He wrote to God on an envelope और उसने इन्वेलप पे टू गॉड लिख दिया, यानी ईश्वर को। Put the letter inside and still troubled went town. और उसने मेल बॉक्स में डाल करके फिर से चला गया। At this post office he placed the stamp on the letter dropped into the mail box. One of the employees who was a postman and also helped at the post officer went to his boss laughing heartily and showed him the letter to God. एक जो पोस्ट मास्टर था, सॉरी पोस्ट पोस्टमैन था यानी डाकिया था, जो कि पोस्ट ऑफिसर पोस्ट ऑफिसर का मदद भी करता था, असिस्टेंट भी था, वो उस चिट्ठी को लेकर के, पत्र को लेकर के हंसते हुए अपने बॉस के पास गया और उसे दिखाया। Never in his career a postman had he known that address. और एक पूरी पोस्टमैन के कार्यकाल के दौरान उसने अपनी ज़िंदगी में कभी भी कोई ऐसा पता नहीं पाया था जहाँ पे ईश्वर का पता हो। तो postmaster, a fat amiable fellow, also broke out laughing, जो कि एक मोटा ताज़ा इंसान था, वो भी उसे देखकर हंसने लगा। बट ऑलमोस्ट इमीडिएटली, लेकिन बिल्कुल तुरंत, he turned serious and tapping the letters on the desk, तुरंत ही वो गंभीर हो गया और अपने हाथों से बेंच ठकठकाने लगा। Commented, what faith, I wish I had the faith of the man who wrote this letter. क्या विश्वास है, काश मेरा भी ऐसा विश्वास होता। To believe the way he believes, जिस तरह से वह विश्वास करता वैसे ही। To hope with the confidence that he knows how to hope with, और उसे पता है कि किस तरह से आशा रखनी है। Starting up a correspondence to God, sorry with God, और ईश्वर के लिए ईश्वर के साथ बातचीत करने का। So in the order not to delusion that prodigy of faith revealed by a letter that could not be delivered, the postmaster came up with an idea answer to the letter. तो उसका ये विश्वास नहीं तोड़ने के लिए बिना पहचान बताए उसने सोचा कि क्यों ना इस पत्र का जवाब दिया जाए। But when he opened it, जब उसने इसे खोला, it was evident to answer it he needed something more than goodwill, ink and paper. लेकिन आंसर देने के बजाय उसमें कुछ कीमती चाहिए था। But he stuck to his resolution. He asked for money from his employee. He himself gave a part of his salary and several friends of his were obliged to give something for an act of charity. और उसने अपने दोस्तों और सहकर्मियों से कुछ मांगा और इसमें सब देने के लिए तैयार हो गए दान के तौर पे। It was impossible for him to gather together the hundred pesos requested by Lencho, लेकिन फिर भी सौ पेसोस देने में असमर्थ था। So he was able to send the farmer only a little more than half, लेकिन फिर भी वो आधे से ज़्यादा कुछ देने में तैयार हो गया, सक्षम हो गया। He put the bills in an envelope addressed to Lencho and with them a letter containing only signature of God. और उसने सबको एक इन्वेलप में डाल करके सिग्नेचर गॉड की तरफ से कर करके उसने उसे दे दिया। The following Sunday Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was letter from God, God यानी हिम।
और उस रविवार को फिर से लंचो आया पूछने के लिए कि क्या कोई पत्र आया है। It was the postman himself who handed the letter to him. और इस बार वो पोस्टमैन खुद था जो उसने अपने हाथों से उसे पत्र दिया। While the postmaster experiencing the contentment of a man who has performed a good deed, और जिस समय की पोस्टमास्टर उसे देख करके अपने आप में संतुष्ट महसूस कर रहा था जिसने कि अच्छा काम किया था। Looked on from the doorway of his office, और वो अपने गेट से खिड़की से देख रहा था। Lencho showed not the slightest surprise on seeing the bills, such was his confidence. Lencho को ये देखकर थोड़ी भी हैरानी नहीं हुई, उसने उसे खोला। But the he became angry when he counted the money, लेकिन वह क्रोधित हो गया जब उसने पैसे गिने। God could not have made a mistake, ईश्वर से गलती नहीं हो सकती। Nor could have nor could he have denied Lencho what he had requested, लेकिन ईश्वर मना भी नहीं कर सकते। Immediately Lencho went up to the window to ask for paper and ink, और शीघ्र ही वो गया और पेपर और इंक के लिए मांगा। The on the public writing table, और पब्लिक राइटिंग टेबल पे he started to write with much wrinkling of his brow, और अपनी भौं तने हुए लिखते लगा लिखने लगा। Caused by his caused by the effort he had to make and express his ideas, और उसने अपने जो भी विचार थे मन में उसने लिखा। When he finish, जब उसे ख़त्म ही हो गया, he went to the window to buy a stamp, तब वो खिड़की के पास गया, स्टाम्प खरीदा। Which he licked it licked and the fixed and then fixed to envelope with a blow of his fist, फिर उसे चाट करके सटा डाल करके उसके ऊपर मुक्के से मार के चिपका दिया। Then the moment that the letter fell into the mail box the postmaster went to open it, और जैसे ही उसने मेल बॉक्स में डाला पोस्टमास्टर गया और उसे खोला। It said God of the money that I asked for only seventy pesos reached me. ईश्वर जैसा कि मैंने जितना मैंने पैसा मांगा था उसके केवल सेवेंटी पैसे ही मिले। Send me the rest, मुझे बाकी भेज दो। Since I need it very much, क्योंकि मुझे इसकी काफ़ी ज़रूरत है। I don't पर don't send it to me through the mail, लेकिन मुझे मेल के द्वारा मत भेजो। Because the post office employees are a bench sorry bunch of crooks Lencho, क्योंकि यहाँ पे जितने भी पोस्ट ऑफिस के कर्मी हैं, सहकर्मी हैं, चोर हैं।